हलो एविवन मैं संजीत और आप सबूं का वेलकम करता हूँ और आज के इस क्लास में हम लोग जीके के टॉप 50 कोश्चन्स को देखेंगे और उमीद करूंगा कि आपको ये पसंद आने के बाद आप इसे लाइक अवस्य करिएगा ठीक है और हो सकता है कि इनमें कुछ कौश्चन भी मिलेंगे जिनका जवाब शायद आपको पहले से पता नहीं हो ठीक है तो चलिए पहला कोश्चन देख रहे हैं कि कौन सा खनीज की धरतन को कंट्रूल करता है मतलब कि वो कौन सा मिनरल है जो हमारे हर्ट बीट को कंट्रूल करता है तो इसका सही जवाब क्या कि आमान ली को बार देप शमू कि आपने याद रखेगा सबसे उंचा पामीर पठर कौन से है तो दुनिया का सबसे जू उंचा पठर वो कौन है तिब़त का पामीर पठर अ नेक्स स्क्रॉश्चन में सबसे ज़्यादा कारभो हाईड़ेट की मातर होते हैं कि कीस फोट। में मतलडनEP, सबसे ज़्यादा कारभो साइनस में हम लोग पढ़ते हैं कि कार्भो ऐडारे क्या energy giving food है है नहीं बहुत अच्छी बात है लेकिन यह सबसे ज़्यादा किस्में होता है आलू में होता है यह बात सच्छ लेकिन सबसे ज्यादा किस्में है मक्का लेकिन हम लोग इसके मक्य की रोटी खाना पसंद नहीं करते हैं जेनरली कभी बुट्टा बुन कर हम लोग खा लेते हैं लेकिन जेनरली खाते नहीं लेकिन सोची इसमें कितना कार्भाइडरेट है नेक्स कोशन खून में प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है तो खून में हमारे ब्लड में प्रोटीन का जो परसेंटेज वो कितना है आठ परसेंट कितना है आठ परसेंट यह निकि एक परसेंट भारत का सबसे उचा रेल मार्वी किस नदी पर बनाया गया है कि इंडिया में कि इस नदी पे सबसे उचा रेलवे ब्रीज बनाया गया तो चिनाब नदी ठीक है आपको पता होगा कि चिनाब नदी कहां पे है भारत के किस राज में आपको पता होगा जमुएन कासमीर में ठीक है कौन सा जानवर पानी पीने के बाद मर जाता है एक बड़ा नया सवाल लग होगा कि वहिया यह कौन सा नया जानवर है कि जो पानी पीने के बाद मर जाता है तो सही जवाब क्या है कंगारू चुहा यानि कंगारू चुहा जो है वो पानी पीने के बाद क्या हो जाता है मर जाता है ठीक है खटे फलों में कौन सा एसीड होता है साइंस में आप लोग